कल आपने जो व्याख्या करी इश्वर, ओम, मनु की और आदम और अल्लाग की उसको लेकर रिवात हुआ आप ही के मंच पर और धर्मों के गुरू बैठे थे, उनमें से एक जो जैन मुनी थे रुकेश जी, उन्होंने प्रतिक्रिया भी दी आप ही के सामने, कुछ नाराज़गी भी उन्होंने जाहिर की और उनका कहना ये था कि इस मंच से इसी बाते नहीं होनी चाहिए थी, जो आपने अपनी तक्रियर में कही तो उस पर आपका अपते जबाब नहीं आया, मुझे खुशी है कि हमारे माद्गम से पहली बार वो जबाब जा रहा है मैंने तो जतनी बात कही थी, वो अपने मुलक और हिंदुस्तान की महानता की बात थी हमारा अकीदा है कि अल्लाह ने आखिरी नभी हधरत मुहम्मद स्लिल्लाह अलेही वसल्म को अरब में पैदा किया इसी तरह हमारा अकीदा है कि जिस तरह हदरत मुहम्मद स्लिल्लाह अलेही वसल्म आखिरी नभी थे सबसे पहले नभी के लिए अल्लाह ने भारत की धर्ती का इंतिखाब किया और उनको जन्नत से दुनिया में उतारा ये सिर्फ एक छोटे से बेडरूम से मश्रूम की खेती करके महीने का पचास हजार कमा रही है मश्रूम खेती सीखनी है तो फ्रीडम आपको अभी डाउनलोड कीजिए तो भारत में उतारा अल्लाह चाहता तो उनको अफरीका में उतार देता अल्लाह चाहता तो अरब में उतार देता लेकिन उसने इंतिखाब किया भारत की धर्ती का ये हमारे इस मुलक के लिए बड़ी महांग चीज़ है फिर एक बात ये है कि ये सवाल पाइदा होता है कि मनु अबादत किसकी करते थे मैंने इसको बहुत लोगों से पूछा है लेकिन चुए कोई आसमानी किताब नहीं है इस बारे में आपके पास हमारे पास Quoran है, इसाईयों के पास इनजील है, यहूदीयों के पास तबरात है हदरत दाओत को मानने ओाले को पास जबूर है डुनिया के अंदर लेकिन हमारे ब्रादरान बतन के पास कोई झताब नी इसलिए इसकी तफसिल आपके पास नहीं है लेकिन एक बात ये खुली हुई है कि हदरत आदम हमारे अकिदे के इतबार से भारत की धर्थी पर उत्रे है अब भारती लोग उनको कहते क्या हैं अगर किताब होती तो बिल्कुल सपस्टरू से एक बात होती कि वो फुलाँ आदमी उनका नाम ये था ज्यादातर लोग जो कहते हैं वो मनु को कहते हैं कि उनका नाम हमारे यहां मनु है और उनकी अवलाद का नाम मनुश है जिस तरह हमारे यहां आदम उनका नाम है जो आसमान से उतारे गए थे और उनकी अवलाद को आदमी कहा जाता है ये सिर्फ एक छोटे से बेडरूम से मश्रूम की खेती करके महीने का पचास हजार कमा रही है मश्रूम खेती सीखनी है तो फ्रीडम आपको अभी डाउनलोड कीजिए इसमें कोई अंतर नहीं है कि एक आदमी और एक उसकी बीवी आसमान से उतरी थी और उस से अललह ने उसकी अलाद को चलाया है ये पहला सवाल था कि वो कौन हैं आम तरीके पढ़े लिखे लोग ये कहते हैं कि वो मनू हैं मेरा दूसरा सवाल ये था कि वो अबादत किसकी करते थी ना रामर थे ना श्री राम थे उस वाद कोई नहीं था किसकी अबादत की वो अबादत करते थे मैंने बहुत लोगों से पूछा हमारा अकीदा ये है कि जिसने उनको आस्मान और जन्नत से उतारा था वो उसको जनते थे वो उसी एक अल्लाह की अबादत करते थे लोग ये कहते हैं हिंदूओं से जो पढ़े लिखे रहों से मेरी तीन चार महीने से यही बात हो रही है वो कहते हैं आम की अबादत करते थे आम को वो कहते हैं ना इनका कोई जिसम है ना इनका कोई रंग है ना इनका कोई रूप वो हर जगे पाई जाते हैं सबको उन्होंने पैदा किया वो सदेव से हैं हमने का यही हम अल्लाह के बारे में गाएते हैं